Hello friends, welcome to my channel. आज की recipe paneer butter masala, paneer makhani, butter paneer, makhani paneer या फिर paneer makhanwala, बहुत सारे नाम हैं इसके और बनाना उतना ही आसान, सिर्फ आधे घंटे से कम टाइम में आप इसे बना करके रेडी कर सकते हैं और टेस्ट बेहद क्रीमी, सिल्की, वेलवेटी। तो आइए इसे बनाना स्टार्ट करें। हमें आठ से नौ दाने काजू के लेने हैं, तीन Medium size के प्याज और दो Medium size के अच्छे से पके हुए लाल टमाटर। आगे हमें टमाटर को उबालना है, इसलिए हम टमाटर के बैक साइड में इस तरह से कट मार्क कर देंगे ताकि उबालने के बाद हमें इसके स्किन को हटाने में आसानी हो। अब हमें तीनों प्याज को बड़े-बड़े टुकड़ों में काट करके रेडी करना है। यहाँ पे टमाटर का सिलेक्शन आपको इस तरह का करना है कि जिसमें थोड़ा खट्टापन कम हो। अब एक पैन में हमें थोड़ा पानी लेना है जिसे हमने फ्लेम पे रखा है। अब इसमें टमाटर, प्याज और काजू के दाने डाल करके इसे ढक करके हम थोड़ी देर पकाएंगे। जब इसमें बॉइलिंग स्टार्ट हो जाए तो हमें फ्लेम को कम कर देना है और इसी तरह हमें पाँच से छः मिनट तक इसकी कुकिंग करनी है। इस तरह से प्याज और टमाटर का थोड़ा कच्चापन भी चला जाएगा और ये नरम भी हो जाएंगे। बॉईल होने के बाद कुछ इस तरह का दिखेगा। अब हमें इसके पानी को ड्रेन कर देना है और सारी चीज़ों को किसी प्लेट में निकाल देंगे ठंडा होने के लिए। ठंडा होने के बाद हमें टमाटर के स्किन को इस तरह से छील करके अलग कर लेना है। इस वीडियो की रिटर्न रेसिपी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी देख सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को हमें एक ब्लेंडिंग जार में डाल देना है। साथ ही साथ हमें थोड़ी कम तीखी दो से तीन हरी मिर्चों को चॉप करके डालना है। अब हमें इसका एक स्मूथ पेस्ट बना लेना है। अब हमें एक पैन गरम करना है जिसमें हंड्रेड ग्राम Butter ऐड करेंगे। चूँकि ये butter paneer है तो इसमें Butter की क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा जाती है। आप चाहें तो इसे अपने टेस्ट के हिसाब से थोड़ा कम भी कर सकते हैं। अब हमें इसमें एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, दो हरी इलायची और हाफ टी स्पून शाहजीरा ऐड करना है। शाहजीरा अगर आपके पास नहीं है तो आप शाहजीरे के जगह पे ज़ीरा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी हमें फ्लेम को लो रखना है और कुछ सेकंड्स के लिए इसकी कुकिंग करनी है ताकि इसमें से खुशबू आने लगे। और साथ ही साथ एक टेबल स्पून अब हमें कश्मीरी मिर्च ऐड करना है और वन फोर टी स्पून हल्दी का पाउडर। अब इसे हल्का सा स्टर करते हैं और साथ ही साथ हाफ टेबल स्पून अदरक का पेस्ट, हाफ टेबल स्पून लहसुन का पेस्ट और टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड करेंगे। उसके बाद हम इसकी एक मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे कुकिंग करेंगे। अगर आपको ग्रेवी में प्याज, अदरक, लहसुन नहीं चाहिए तो आप इन तीनों को स्किप भी कर सकते हैं। अदरक और लहसुन का कच्चापन लगभग जा चुका है तो अब हमें इसमें प्याज और टमाटर के पेस्ट को डाल देना है। अगर प्याज टमाटर के पेस्ट को पीसने में थोड़ी सी गुंजाइश रह जा रही है, अच्छे से नहीं पिस पा रहा है, तो आप इसे स्ट्रेनर से छान करके डालें। अब इसे हम स्टर करने के बाद ढक देंगे और इसे दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे इसी तरह से हम इसकी कुकिंग करेंगे। ये करी एक बेहद सॉफ्ट, सिल्की, वर्सेटाइल बटरी करी है जिसमें आगे हम paneer डालेंगे। आप चाहें तो इसमें मिक्स वेजिटेबल्स, मशरूम, मटर paneer या फिर चिकन डाल करके भी इसे तैयार किया जा सकता है।
तो इस ग्रेवी की कुकिंग लगभग हो चुकी है तो अब हम इसमें एक टेबल स्पून Kasoori methi ऐड करेंगे, जिसे हथेलियों के बीच में लेकर के इस तरह से इसे हम थोड़ा बारीक कर लेते हैं। और साथ ही साथ इसमें एक टीस्पून शक्कर भी जाएगा, ताकि ग्रेवी जो है वो थोड़ा सा माइल्ड भी हो जाए। और अगर आपकी ग्रेवी में थोड़ा खट्टापन होगा तो वो शुगर से एडजस्ट भी हो जाएगा। अब हमें इसमें paneer डाल देना है। आप चाहें तो paneer को फ्राई करके भी डाल सकते हैं और साथ ही साथ चार से पाँच टेबल स्पून Fresh cream जाएगा। इसे थोड़ा स्टर करते हैं। अब इसमें हमें दो पिंच यानी सिर्फ दो चुटकी Garam masala powder ऐड करना है। इसे अच्छे से थोड़ा हम मिक्स कर लेते हैं जेंटली और ढक करके इसकी हमें कुकिंग दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे करनी है। तो हमारी paneer makhani या फिर butter paneer बिल्कुल रेडी है। तो आइए इसकी सर्विंग करें। अब इसके ऊपर थोड़ा सा Fresh cream जाएगा और साथ ही साथ इसकी डेकोरेशन को कंप्लीट करते हैं फ्रेश कोरिएंडर से। अब आप अपने इसे पसंदीदा नान पराठा पूरी या राइस के किसी भी फॉर्म के साथ सर्व कर सकते हैं। रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें और चैनल पे इसी तरह बने रहें क्योंकि बहुत सारी कुकिंग अभी बाकी है। Thank you.